हेलो दोस्तों, बिहार SSC का ऑफिशियल वेबसाइट पर आज के डेट में बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिस जारी किया गया है। तो चलिए देख लीजिए इस नोटिस में क्या कुछ दिया हुआ है। तो नोटिस देखने के लिए यहाँ पर आपको सूचना पट पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिएगा तो आज के डेट में 2 मई 2022 को नोटिस जारी किया गया और ये जो नोटिस संबंधित है विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार बाईस से संबंधित है, यानी तृतीय स्नातक स्तरीय थर्ड सीजीएल भर्ती से संबंधित है। तो चलिए इस नोटिस को देख लीजिए। और आप लोगों को फॉर्म भरने में बहुत सारी समस्याएं आ रही है तो इसके बारे में भी बात करेंगे। अगर आपका पेमेंट कट हो गया है, रजिस्ट्रेशन और फॉर्म सबमिट नहीं हुआ है, अगर आपके मोबाइल नंबर पर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं प्राप्त हुआ है और या फिर आप गलत फिलअप कर लिए तो उस कंडीशन में क्या कुछ करना है इसके बारे में भी बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले आप इस नोटिस को देख लीजिए। यहाँ पर आप देखिएगा तो आज के डेट में 2 मई 2022 का नोटिस है और ये शुद्धि पत्र है। विज्ञापन जो जारी किया गया था 6 अप्रैल 2022 को, उसमें कुछ संशोधन किया गया है। तो क्या कुछ संशोधन हुआ है देखिएगा यहाँ पर। तो बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना द्वारा स्नातक स्तरीय इक्कीस सौ सतासी पदों पर नियुक्ति के लिए सुयोग्य अभ्यर्थियों के चयन हेतु विज्ञापन संख्या जीरो वन दो हज़ार बाईस तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का विज्ञापन 6 अप्रैल 2022 को प्रकाशित किया गया था। और फॉर्म भराना जो शुरू हुआ है 14 अप्रैल से, लास्ट डेट रखा गया है 17 मई 2022 और 15 मई तक रजिस्ट्रेशन का डेट रखा गया है। तो आप लोग लास्ट डेट का बिल्कुल भी वेट मत कीजिए, फॉर्म समय से फिलअप कर लीजिएगा। जब लास्ट का एक सप्ताह बचेगा तो वेबसाइट सही तरीके से काम नहीं करेगा। आप देखिएगा 10 तारीख के बाद सही तरीके से काम नहीं करेगा और फॉर्म भरने के लिए आपको रात भर जग करके फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। तो बेस्ट यही रहेगा कि आप जल्द से जल्द फॉर्म कंप्लीट कर लीजिए। और अगर आपको अभी तक डॉक्यूमेंट नहीं बना है, खास करके एनसीएल या फिर E W S, S C S T का अगर डॉक्यूमेंट नहीं बना हुआ है तो आप बना लीजिए। बनाने के बाद ही सबमिट करना है, क्योंकि फॉर्म भरते समय डॉक्यूमेंट का डिटेल्स देना पड़ेगा और अगर आप गलत डिटेल्स देते हैं तो बाद में आपको रिजेक्ट भी किया जा सकता है, इस कारण से कि आपकी ओर से गलत जानकारी भरा गया था इसलिए। और आपको आरक्षण का लाभ भी नहीं दिया जाएगा कैटेगरी से संबंधित अगर आप सर्टिफिकेट नहीं देते हैं। इसलिए सभी सर्टिफिकेट बनाने के बाद ही आप फॉर्म फिलअप कीजिएगा। और इस नोटिस का देखिएगा तो प्रकाशित विज्ञापन में स्वास्थ्य विभाग बिहार पटना द्वारा उपलब्ध कराए गए अधियाचना बिहार मलेरिया निरीक्षक संवर्ग नियमावली 2015 तथा बिहार मलेरिया निरीक्षक संवर्ग संशोधन नियमावली 2017 के आलोक में प्रकाशित विज्ञापन के कोटिवार पदों की विवरणी क्रम संख्या 3। तो इसमें देखिएगा टोटल 6 तरह का पोस्ट है। पहला सचिवालय सहायक है और तीसरे नंबर का जो पोस्ट है मलेरिया निरीक्षक का, तो उसी संबंधित यह नोटिस है। और स्वास्थ्य विभाग बिहार पटना के पत्रांक यहाँ पर है 29 अप्रैल 2022। तो 29 अप्रैल 2022 को स्वास्थ्य विभाग की ओर से बिहार SSC को नोटिस प्राप्त हुआ है और उसी नोटिस के आलोक में यहाँ पर विज्ञापन में संशोधन किया गया है। तो उन्नीस देखिएगा तो 29 अप्रैल 2022 द्वारा आयोग कार्यालय को सूचित किया गया है कि बिहार गजट संख्या और यहाँ पर डेट है 12 सितंबर 2019 के द्वारा मलेरिया निरीक्षक संवर्ग नियमावली 2015 और मलेरिया निरीक्षक संवर्ग संशोधन नियमावली 2017 को निरस्त करते हुए जो पहले का नियमावली था उसको निरस्त कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया, उसके जगह पर नया नियमावली बनाया गया है। वेक्टर रोग नियंत्रण पदाधिकारी संवर्ग नियमावली 2019 अधिसूचित की गई है। तो यहाँ पर आपको डॉट ये होगा क्या मलेरिया निरीक्षक का पोस्ट हटा दिया गया, तो हटाया बिल्कुल नहीं गया है। जो 2015 और 17 का नियमावली था उसमें उसको रद्द करके 2019 का एक नया नियमावली बनाया गया। अब मलेरिया निरीक्षक पोस्ट का नाम नहीं रहेगा, पोस्ट का जो नाम रहेगा यहाँ पर है वेक्टर रोग नियंत्रण पदाधिकारी। तो इसी के बारे में वेक्टर रोग नियंत्रण पदाधिकारी संवर्ग नियमावली 2019 के दिनांक 12 सितंबर 2019 के प्रवृत्त होने के फलस्वरूप प्रकाशित विज्ञापन के क्रम संख्या तीन में अंकित मलेरिया निरीक्षक को वेक्टर रोग नियंत्रण पदाधिकारी के रूप में पढ़ा जाए और 6 अप्रैल 2022 को प्रकाशित विज्ञापन को इस हद तक संशोधित किया जाए। यानी इस नोटिस के माध्यम से बिहार SSC की ओर से ये बताया गया है कि क्रम संख्या तीन में मलेरिया निरीक्षक, मलेरिया इंस्पेक्टर का जो पोस्ट है इसका अब नाम हो गया वेक्टर रोग नियंत्रण पदाधिकारी। बाकी जो भी सीट है सब कुछ सेम ही है, कोई भी संशोधन नहीं हुआ है। क्वालिफिकेशन डिटेल्स में भी कुछ भी यहाँ पर संशोधन नहीं हुआ है। तो आपके लिए बेस्ट ही है। पहले जो पोस्ट का नाम था मलेरिया इंस्पेक्टर, अब वेक्टर रोग नियंत्रण पदाधिकारी। तो ये इसलिए किया गया कि जो यहाँ पर वेक्टर रोग नियंत्रण पदाधिकारी रहेंगे इसका काम सिर्फ मलेरिया रोकथाम नहीं करना रहेगा, वेक्टर यानी मच्छर के द्वारा जो भी रोग फैलता है सभी पर नियंत्रण करना रहेगा। जैसे इसमें डेंगू भी हो गया, मलेरिया भी हो गया, तब एक कॉमन नाम हो गया। और यहाँ पर नाम में दिखेगा तब पदाधिकारी भी जुट गया है, तो आपके लिए भी बेस्ट रहेगा, आपको अच्छा लगेगा अगर इस पोस्ट पर सिलेक्शन हो जाता है। तो चलिए इस नोटिस को आप देख लीजिए, बाकी और अन्य जो भी डॉट है इसके बारे में देख लीजिए। आप देखिएगा तो बिहार SSC के वेबसाइट पर जो नोटिस जारी किया गया था 6 अप्रैल 2022 को, और अब तक यहाँ पर दो बार संशोधन हो गया। जैसे ही विज्ञापन पब्लिश किया गया था 7 अप्रैल को पहला संशोधन हुआ था जिसमें इक्कीस सौ सतासी टोटल सीट था, लेकिन कैटेगरी वाइज में सभी में अलग अलग था, यानी जो जोड़ करके जिस भी स्टाफ की ओर से टाइपिंग किया गया था, गलत टाइपिंग किया गया था, तो फिर 7 अप्रैल को संशोधित किया गया। और दूसरा यहाँ पर संशोधन आज किया गया पोस्ट नेम में। अब यहाँ पर फॉर्म भरने में समस्या आ रही है तो 14 अप्रैल से फॉर्म भराना शुरू हुआ है, तो यहाँ पर लिंक है, तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं और जो भी आपका डॉट है इसके बारे में बात करेंगे। तो फिलअप करने के लिए यहाँ पर 14 अप्रैल का लिंक है, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ से एक नया वेबसाइट ओपन होगा और यहाँ पर देखिएगा तो फॉर्म भराना जो रजिस्ट्रेशन शुरू है 14 अप्रैल से, लास्ट डेट रखा गया 15 में, रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है। और फॉर्म फिलअप यानी पेमेंट ये सब चीज़ें आपको 17 मई तक लास्ट 12 बजे रात तक करना पड़ेगा, इससे पहले ही आपको पेमेंट करना पड़ेगा, सारा कुछ सबमिट करना पड़ेगा। अब अगर आपको पेमेंट में समस्या आ रही है, आपके अकाउंट से पैसा कट गया है लेकिन पेमेंट यहाँ पर सक्सेस नहीं बता रहा है, तो उस कंडीशन में आपको यहाँ पर अगर आई सी आई सी या S B I payment gateways किए हैं तो दोनों का अलग अलग हेल्पलाइन नंबर है। अब ये पेमेंट गेटवे क्या है तो जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, इसके बाद आप पेमेंट के लिए यानी फादर्स नेम, सर्टिफिकेट डिटेल्स ये सब फिलअप करने के बाद आगे पेमेंट के लिए बढ़ते हैं। तो पेमेंट करने से पहले दो कन्फर्मेशन आता है, एक आता है पेमेंट गेटवे का तो आईसीआईसी का आता है, दूसरा एसबीआई का आता है। तो अगर आप एसबीआई चूज किए और आपके अकाउंट से पैसा कट गया है या समय यहाँ पर पैसा कटने के बाद सक्सेस नहीं हुआ है, तो यहाँ पर जो हेल्पलाइन नंबर है इस पर आप संपर्क कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, जो भी आपका स्क्रीनशॉट होगा या फिर मैसेज होगा तो मैसेज में रेफरेंस नंबर होगा पेमेंट से संबंधित, या अगर आप ऑनलाइन किए हैं तो फ़ोनपे या गूगल पे से किया है तो वहाँ से भी चेक कर सकते हैं ट्रांजैक्शन आईडी से। आप इस पर ईमेल कीजिएगा तो वहाँ से फिर अपडेट कर दिया जाएगा आपके पेमेंट को। और अगर फेल्ड हो गया तो उस कंडीशन में या तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन अगर आपके बैंक अकाउंट से सक्सेस है तो यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन है इसमें अपडेट आ जाएगा अड़तालीस घंटे में, चौबीस से अड़तालीस घंटे में सक्सेस से रिलेटेड। अगर आपके अकाउंट से पैसा कट गया और फेल्ड हुआ है तो उस कंडीशन में आपके अकाउंट में ही एक सप्ताह में पैसा रिटर्न आ जाएगा, आपका पैसा कहीं भी नहीं जाएगा, या तो सक्सेस होगा नहीं तो रिटर्न आपके अकाउंट में आ जाएगा। और वेबसाइट से संबंधित कोई भी समस्या है या यहाँ पर रजिस्ट्रेशन में समस्या आ रही है तो ये जो हेल्पलाइन नंबर दिया हो इस पर आप कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। अभी यहाँ पर जो मेन समस्या आ रही है छात्रों के बीच में, सबसे बड़ा है कि यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करते समय जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उस समय मोबाइल पर रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और ईमेल पर नहीं प्राप्त हो रहा है। ये सिर्फ आपके साथ समस्या नहीं है, बहुत सारे छात्रों के साथ समस्या। कुछ ही स्टूडेंट को बिहार SSC कोर्स ईमेल या फिर मोबाइल नंबर पर रजिस्ट्रेशन भेजा जा रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर नहीं प्राप्त हो रहा है। तो उस कंडीशन में बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है। आपको स्क्रीन पर जो भी रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड दिख रहा है उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और उसी से आपको फॉर्म सबमिट करना, आगे का प्रक्रिया करना है। और अगर आपको ईमेल पर या फिर मोबाइल नंबर पर नहीं प्राप्त हुआ और स्क्रीन पर जो दिखा था रजिस्ट्रेशन नंबर, अगर आप उसका स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं तो उस कंडीशन में यहाँ पर दिया हुआ फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर का, तो यहाँ पर आप क्लिक करके फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर कर लीजिए। अब यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आपका कैटेगरी पूछा जाएगा। फॉर्म भरते समय जो भी आप डिटेल्स दिए हैं, category, email ID, mobile number, date of birth submit कीजिएगा तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर दिख जाएगा। यहाँ से ये हो गया। और पासवर्ड भी आप यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, पासवर्ड का भी ऑप्शन है फॉरगेट योर पासवर्ड, तो यहाँ से आप अपना पासवर्ड भी प्राप्त हो जाएगा। इसके बाद आपको लॉगिन करना है तो लॉगिन का यहाँ पर सेक्शन है, यहाँ से लॉगिन करके आप पेमेंट कर दीजिए, क्वालिफिकेशन डिटेल्स ये सब अपलोड कर दीजिए। और यहाँ पर सर्टिफिकेट को लेकर डॉट है तो सर्टिफिकेट को लेकर डॉट में भी यहाँ पर क्लियर कर देते हैं। खास करके जो विवाहित महिला है, अगर आपको एनसीएल बनाना है, अगर आप बीसी बीसी कैटेगरी से आते हैं तो उस कंडीशन में कहाँ से बनेगा, तो इसके लिए आपके पास सबसे पहले तीन चीज़ पहले से होना चाहिए। पहला जाति प्रमाण पत्र हो गया, दूसरा निवास प्रमाण पत्र यानी आवासीय प्रमाण पत्र, तीसरा आय प्रमाण पत्र। ये तीन चीज़ अगर आपके पास है तभी आप एनसीएल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एनसीएल बनाने से पहले आपके पास ये तीन डॉक्यूमेंट होना चाहिए। और जो विवाहित महिला है उस कंडीशन में यहाँ पर आप देख लीजिए एक बार लिस्ट, कास्ट सर्टिफिकेट जो होना चाहिए आपके पिता के नाम से होना चाहिए। कास्ट सर्टिफिकेट जो आपको बनाना है पिता के नाम से, अगर आप गलत फॉर्मेट में अप्लाई कीजिएगा तो फिर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट पिता के नाम से हो गया और इनकम सर्टिफिकेट और रेसिडेंट सर्टिफिकेट यानी निवास प्रमाण पत्र, ये दोनों जो होना चाहिए पति के एड्रेस के अकॉर्डिंग होना चाहिए, पति के नाम से होना चाहिए, पति के इनकम से ही आपका यहाँ पर एनसीएल बनेगा। और ये दो जो होना चाहिए हस्बैंड के नाम से होना चाहिए। यहाँ से ये क्लियर हो गया आपको। और इसके बाद अगर आप अप्लाई कीजिएगा तो बिल्कुल भी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। ये है जो विवाहित महिला, उसके लिए कास्ट सर्टिफिकेट आपका पिता के नाम से होना चाहिए, इनकम और निवास प्रमाण पत्र पति के नाम से होना चाहिए। अब एनसीएल के लिए आपको अप्लाई कहाँ करना है, तो पिता का जो एड्रेस है ये कास्ट सर्टिफिकेट में आपके पिता का जो भी ब्लॉक है उसी ब्लॉक में आपको अप्लाई करना है, पति के ब्लॉक में बिल्कुल भी अप्लाई नहीं करना है। एनसीएल जो बनेगा आपके पिता के नाम से, लेकिन उसके लिए कंडीशन ये है कि आपका इनकम सर्टिफिकेट और निवास प्रमाण पत्र पति के एड्रेस के अकॉर्डिंग और पति के आय के अनुसार होना चाहिए। और आप अप्लाई कीजिएगा तो बिल्कुल आपका हो जाएगा। और आप अपने ब्लॉक में भी संपर्क कर सकते हैं, वहाँ पर भी यही चीज़ बताया जाएगा। और इसके लिए अगर आप ऑनलाइन अप्लाई करते हैं तो इस तरह से कीजिएगा, बिल्कुल भी आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। और अगर आपको एक सप्ताह में चाहिए तो अगर आप ऑनलाइन कीजिएगा तो एनसीएल के लिए इक्कीस दिन का समय मांगा जाता है, तो आपके लिए बेस्ट यही रहेगा कि आप ऑनलाइन कर दीजिए और इसके बाद ब्लॉक में संपर्क कर लीजिए, वहाँ पर चार से पाँच दिन में बनाकर आपको जल्दी में दे दिया जाएगा। तो इस तरह से हो गया। और एनसीएल सेम यही चीज़ है, जो यहाँ पर पुरुष अभ्यर्थी है और जो विवाहित नहीं है उस कंडीशन में भी आपको इसी तरह से बनाना है, पिता के नाम से ही होना चाहिए। बस यहाँ पर विवाहित में हो जाता है कि पति के नाम से आपका जाति जाति जो होना चाहिए पिता के नाम से, और बाकी आवासीय प्रमाण पत्र हो गया, आय प्रमाण पत्र पति के नाम से होना चाहिए। पेमेंट के इशू के बारे में आप देख लीजिए, रजिस्ट्रेशन के बारे में आपको यहाँ से डॉट क्लियर हो गया। और अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए एप्लीकेशन से जुड़ जाइए। एप्लीकेशन पर कोर्स शुरू हो रहा है, बहुत ही कम प्राइस पर आप लोगों की तैयारी करवाएंगे और बहुत ही बेहतरीन कंटेंट के साथ तैयारी करवाएंगे, जिसमें आप लोगों को संपूर्ण तैयारी करवाएंगे मैथ रीजनिंग के साथ साथ जीके साइंस का भी, और अच्छे तरीके से तैयारी करवाएंगे जिससे आपका सिलेक्शन हो जाए। और आप एप्लीकेशन से जुड़ करके पीडीएफ प्रीवियस ईयर का फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं स्टडी मटेरियल सेक्शन से, और भी बहुत सारा आपको बिहार से संबंधित फ्री कंटेंट मिलेगा, तो आप एप्लीकेशन से ज्वाइन कर लीजिए और कोर्स भी आप ज्वाइन कर सकते हैं।